हेलो एवरीवन, NCERT की जो हमारी क्लास चल रही थी ज्योग्राफी की, उसमें हमारा लास्ट जो क्लास था वो झील पे था और झील को हमने कंप्लीट पूरा पढ़ लिया था और उसके चार्ट भी देख लिए थे, कौन सा झील कहाँ पे है, इन सारी चीज़ों पे हमने बात कर लिया था। लास्ट के अगर जो चार्ट मैंने पढ़ाया था वो चार्ट भी अगर आप पढ़ लेते हैं ना तो आपका बहुत ज़्यादा अच्छे से जो झील है ना वो कवर हो जाएगा, ठीक है ना। पिछली क्लास अगर आपने नहीं देखी है, मैंने कम से कम उसमें जो है 15 से 16 क्लास करवा दिए हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो ये प्लेलिस्ट आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर देख लीजिएगा। इसके अलावा इस क्लास की जो PDF है उसकी जो लिंक है टेलीग्राम पे, यानी टेलीग्राम की जो लिंक है इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिएगा और PDF वहाँ से ले लीजिएगा। शुरुआत करते हैं आज के क्लास की, और आज का जो टॉपिक है भू आकृतियाँ तथा उनका विकास। BPSC TRE जो आपका 3.0 आया था, ठीक है ना, जो हुआ था आपका, जो पेपर लीक हो गया था, उसमें आप जानते हैं कि भू आकृति से एक संबंध आया था स्टेलेमाइट और स्टेले, ये आपका प्रश्न आया था, ये क्या होता है, ठीक है ना। तो आज जो क्लास है ना आपको इसी में मैं बताऊंगी क्या होता है स्टेलेमाइट, ठीक है ना। तो शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। पहला है आपका पॉइंट दिया है, मैंने आपका जो टॉपिक है भू आकृति तथा उनका विकास। पृथ्वी के धरातल पर अपक्षय की प्रक्रिया तथा, ठीक है, अपक्षय की प्रक्रिया तथा इसके पश्चात विभिन्न भू आकृति कारकों जैसे जल प्रवाहित हो गया, भूमिगत जल हो गया, वायु, हिमनद तथा तरंगे आदि द्वारा अपरदन की जो प्रक्रिया संपन्न होती है, जिससे अपरदित और अपक्षयित भू आकृतियाँ का निर्माण होता है। तो इन सब चीज़ों से जैसे जल प्रवाहित हो रहा है, भूमिगत जल, वायु, हिमनद, तरंगे, इन सभी प्रक्रियाओं के द्वारा जो अपरदन होता है, अपक्षय होता है, उसी से क्या होता है, भू आकृति का निर्माण होता है। ओके, बात करें अगला, प्रत्येक भू आकृति लैंडफॉर्म की अपनी भौतिक आकृति होती है, आकार होता है, वह पदार्थ होता है, ठीक है ना, जो भू आकृतियों यानी प्रक्रिया और उनके कारकों द्वारा निर्मित होते हैं। भू आकृतियों के एक बार बनने के बाद उसके आकार, आकृति और प्रकृति में बदलाव आता जाता है, यानी आता है, जो भू आकृति प्रक्रिया के लगातार धीमे अथवा तेज गति के कारण होता है। तो ये सारे उसके भू आकृति के निर्माण की बात हो रही है। जलवायु संबंधी बदलाव तथा वायु राशियों के ऊर्ध्वाधर अथवा क्षैतिज संचलन के कारण भू आकृतियाँ आकृतिक जो प्रक्रिया हैं, प्रक्रियाओं की गहनता से या स्वयं ये प्रक्रियाएं परिवर्तित हो जाती हैं, जिससे भू आकृतियाँ रूपांतरित होती हैं। ठीक है, अगला पॉइंट है आपका भू आकृतियों का विकास कैसे हुआ है। भू आकृति के विकास से आशय भूतल के एक भाग में एक भू आकृति की दूसरी भू आकृति में या एक भू आकृति के एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होना। तो सीधी सी सिंपल सी बात यह है कि किसी एक आकृति भू आकृति का दूसरे भू आकृति में परिवर्तन हो जाना होने की अवस्था को आप क्या कहते हैं, भू आकृति कहते हैं, भू आकृति का विकास कहते हैं। इसका अभिप्राय यह है कि प्रत्येक भू आकृति के विकास का एक इतिहास है और समय के साथ उसका परिवर्तन हुआ है। अर्थात एक स्थल रूप का विकास विभिन्न अवस्थाओं में हुआ है, विभिन्न बाह्य कारकों के द्वारा निर्मित विभिन्न स्थल रूपों का विवरण है। तो ये बात आप जानते हैं, जब पृथ्वी का निर्माण हुआ था तो आप जानते हैं बहुत सारे जो है प्रक्रियाओं के बाद हुआ है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हैं। बात करें अगला तो जल प्रवाहित से जो भू आकृति का निर्माण होता है ये देख लीजिए। आर्द्र प्रदेशों के अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में प्रवाहित जल, ठीक है, रनिंग वाटर सबसे महत्वपूर्ण भूमिका यानी भू आकृति कारक है जो धरातल के निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी है। जहाँ पे प्रवाहित जल, जहाँ पे आर्द्र जो वर्षा होती है हमेशा, वहाँ की बात हो रही है। प्रवाहित जल के दो तत्व होते हैं, दो एलिमेंट होते हैं। एक धरातल पर परत, ठीक है, लैंड सरफेस के रूप में विस्तृत होता है, और दूसरा रैखिक प्रवाह जो लीनियर फ्लो होता है। तो धरातल पर परत होता है और रैखिक प्रवाह लीनियर फ्लो होता है जो घाटियों, नदियों और सरिताओं के रूप में बहता है। अगला है प्रवाहित जल द्वारा निर्मित अधिकतर अपर्दित स्थल ढाल प्रवणता के अनुरूप बहती हुई नदियों की आक्रामक युवावस्था से संबंधित है। कालांतर में तेज ढाल लगातार अपरदन के कारण मंद ढाल में परिवर्तित हो जाते हैं और परिणाम स्वरूप नदियों का वेग कम हो जाता है, जिससे निक्षेपण प्रारंभ हो जाता है। सरिताएं भी कुछ निक्षेपित भू आकृतियों का निर्माण करते हैं, लेकिन ये नदियों के माध्यम तथा धीमे ढाल पर बने आकारों की अपेक्षा कम होते हैं, ठीक है। अगला है प्रवाहित जल का ढाल जितना मंद होता है उतना ही अधिक निक्षेपण होता है। तो जितना ढाल उसका मंद होगा उतना मिट्टी का जो है अपरदन होता है। जब लगातार अपरदन के कारण नदी तल समतल हो जाता है तो अधोमुखी कटाव कम हो जाता है और तटों का जो पार्श्व अपरदन है वो बढ़ जाता है। इसके फलस्वरूप पहाड़ियाँ और घाटियाँ समतल मैदान में परिवर्तित हो जाती हैं, ठीक है। समतल यानी जो बिल्कुल हमारे उत्तर प्रदेश जैसा हो जाता है लैंड का। नदी को स्थलगत प्रवाह ओवरलैंड फ्लो, ठीक है, नदियों का ओवरलैंड फ्लो अपरदन का कारण होता है। यह प्रवाह धरातल की अनियमितताओं के आधार पर संकीर्ण और विस्तृत मार्गों पर हो जा सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद बात करें यहाँ पे तो ये सारे पॉइंट्स वैसे ही दिए हुए हैं, आप इसको पीडीएफ में देख लीजिएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम देखें अगर तो मध्यावस्था में सरिताएं नदी तल में धीमा कटाव करती हैं और घाटियों में पार्श्व अपरदन लेटरल एरोशन अधिक होता है। कालांतर में घाटियों के किनारे की ढाल मंद हो जाती है, ठीक है ना, ये ध्यान में रखेंगे। मंडोक क्या है ये देख लीजिए। इस उच्चावच में चारों ओर अवरोधी चट्टानों के अवशेष दिखाई देते हैं, ठीक है ना। चारों ओर क्या होता है, चट्टानों के अवशेष दिखाई देते हैं। अब उन्हीं को मोनाड नोक कहते हैं, ठीक है, मोनाड नोक कहते हैं। नदी अपरदन से बने इस प्रकार के मैदान समप्राय मैदान या पेनी प्लेन कहलाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। क्यों? क्योंकि जैसे स्टेग्लैक्टाइट पूछा तो वैसे ये भी पूछ सकता है। तो मोनाड नोक क्या है, मोनाड नोक क्या है, उच्चावच में चारों ओर अवरोधित चट्टानें जो होती हैं उनका अवशेष दिखाई देता है, उसी को मोनाडोक कहते हैं, ठीक है। नदी अपरदन से बने, यह कैसे बनता है, नदी अपरदन से बनता है। और यह मैदान समप्राय मैदान या पेनी प्लेन कहलाते हैं। प्रवाहित जल की विभिन्न अवस्थाओं की विशेषताएं क्या है, तो सबसे पहली बात इनकी विशेषताएं दी गई हैं। विशेषताओं को भी आप क्या करेंगे, इनको आप पीडीएफ से पढ़ लेंगे, ठीक है ना, पीडीएफ से पढ़ लेंगे विशेषताओं को। फिलहाल युवा अवस्था की बात करें, इसकी युवा अवस्था होती है प्रौढ़ अवस्था। युवा अवस्था में ये क्या है, नदी अवस्था में नदियों की संख्या बहुत कम होती है। युवा अवस्था में ये नदियाँ उथली बी आकार की घाटी होती हैं, ठीक है ना, बी शेप्ड वैली होती हैं, जिसमें बाढ़ के मैदान लगभग अनुपस्थित या संकरे बाढ़ मैदान मुख्य नदी के साथ साथ पाए जाते हैं। तो ये ध्यान में रखेंगे। बात करें हम प्रौढ़ अवस्था की मेचर यानी मेच्योर की, तो इस अवस्था में नदियों के जल की मात्रा अधिक होती है और सहायक नदियां भी इसमें आकर मिलती हैं। नदी घाटी बी आकार की होती है लेकिन गहरी होती है। तो ये विशेषताएं हम बता रही हूँ मैं, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। वृद्धावस्था ओल्ड, इस अवस्था में छोटी सहायक नदियाँ कम होती हैं और ढाल मंद होता है। नदियाँ स्वतंत्र रूप से विस्तृत बाढ़ के मैदानों में बहती हुई नदी विसर्प प्राकृतिक होती है, ठीक है ना। प्राकृतिक तटबंध और गोखुर झील बनाती हैं। तो जो बूढ़ी नदियाँ होती हैं ना, ये क्या करती हैं, जो है प्राकृतिक तटबंध और गोखुर झील का निर्माण करती हैं। ओके, अब अगला पॉइंट है आपका नदी द्वारा निर्मित अपर्दित, यानी नदियों के द्वारा जो अपर्दित होता है स्थल, घाटियाँ।
घाटियाँ जिसको आप वैलीज कहते हैं, वैलीज के का प्रारंभ तंग व छोटी छोटी क्षुद्र सरिताओं से होता है। ये क्षुद्र सरिताएं धीरे धीरे लंबी व विस्तृत अवनालिकाओं में विकसित हो जाती हैं। तो जो घाटियां हैं इनका जो निर्माण होता है वो कैसे स्टार्ट होता है, प्रारंभ कैसे होता है, तंग व छोटी छोटी क्षुद्र सरिताओं से होता है, ठीक है ना। यह धीरे धीरे गहरी होती जाती हैं तथा चौड़ी व लंबी होती जाती हैं। ओके, और क्या करती हैं, घाटियों का रूप धारण कर लेती हैं। लंबाई, चौड़ाई और आकृति के आधार पर ये घाटियाँ बी आकार की होती हैं। गार्ज घाटी, ठीक है, गार्ज तथा कैनियन आदि में वर्गीकृत हो जाती हैं, जिनका विवरण निम्न है। बी आकार की घाटी होती हैं, ये गहरी और संकीर्ण घाटी होती हैं जो अंग्रेजी के बी आकार की होती हैं। गार्ज क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। गार्ज, ठीक है ना, गार्ज और कैनियन बहुत इंपॉर्टेंट है। गार्ज या क्या है, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। गार्ज एक संकरी घाटी होती है जिसके दोनों पार्श्व तीव्र ढाल के होते हैं। इसकी चौड़ाई इसके तल व ऊपरी भाग में लगभग एक समान होता है। कैनियन इसके किनारे भी खड़ी ढाल वाले होते हैं और यह गार्ज की ही भांति गहरी होती है। इस प्रकार यह गार्ज का ही एक दूसरा रूप होता है। चट्टानों के प्रकार और संरचना पर घाटी का प्रकार निर्भर करता है। उदाहरण, कैनियन का निर्माण प्रायः अवसादी चट्टानों के क्षैतिज संस्तरण में पाए जाने से होता है तथा गार्ज कठोर चट्टानों में बनता है। जलगर्तिका तथा अवनमित कुंड, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा इसको। यहाँ से आप BPSC TRE की तैयारी कर रहे हैं अगर, तो ये आपका इम्पोर्टेंट है। जो भी अब तक मैंने बताया है आपको वो इम्पोर्टेंट है, आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। जलगर्तिका तथा अवनमित कुंड क्या है ये देख लीजिए। पहाड़ी क्षेत्रों में, ठीक है ना, कहाँ पर, पहाड़ी क्षेत्रों में नदी तल में अपरदित छोटे चट्टानी, ठीक है ना, जो छोटे चट्टानी टुकड़े हो छोटे गर्तों में फंसकर वृत्ताकार रूप में घूमते हैं। क्या वृत्ताकार में घूमते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, जलगर्तिका पैथोलस कहते हैं, ठीक है ना, जलगर्तिका कहते हैं, जो कि पहाड़ी क्षेत्रों में नदी तल में अपरदित छोटे चट्टानों के टुकड़े होते हैं जो गर्तों में फंसकर वृत्ताकार रूप में यानी गोल गोल रूप में ये क्या करते हैं, घूमते हैं, उन्हें जलगर्तिका कहते हैं। एक बार छोटे व उथले गर्तों के बन जाने पर कंकड़ पत्थर व गोलाश्म इन गर्तों में एकत्रित हो जाते हैं और प्रवाहित जल के साथ घूमते हैं तथा धीरे धीरे इन गर्तों का आकार बढ़ता जाता है। ये गर्त आपस में मिल जाते हैं और कालांतर में नदी घाटी गहरी होती जाती है, ठीक है।
जलप्रपात के तल में भी एक गहरे व बड़े जलगर्तिका का निर्माण होता है, जो जल की ऊंचाई से गिरने व उनमें शिलाखंडों के वृत्ताकार घूमने से निर्मित होते हैं। जल प्रपातों के तल में ऐसे विशाल व गहरे कुंड अवनमित कुंड कहलाते हैं। तो ये ध्यान में रखिएगा। जलप्रपात के तल में एक गहरे बड़े जल गर्तिका का निर्माण होता है, जो जल के ऊंचाई से गिरने व उनमें शिलाखंडों के वृत्ताकार घूमने से निर्मित होते हैं। जलप्रपातों के तल में भी ऐसे विशाल व गहरे कुंड अवनमित कुंड यानी प्लग पूल्स कहलाते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला है आपका अधः कर्तित विसर्प या गंभीरीभूत विसर्प, इंपॉर्टेंट है, इसे भी पढ़ लीजिए अच्छे से। तो अधः कर्तित विसर्प या गंभीरीभूत विसर्प क्या है? कठोर चट्टानों में गहरे कटे हुए विस्तृत विसर्प मिलते हैं। इन विसर्पों को अधः कर्तित विसर्प, जो कटे विसर्प होते हैं, कर्तित या गंभीरीभूत विसर्प, इनक्लोज्ड और वो आपका इंट्रेंच्ड मेंडर्स कहलाता है, ठीक है ना। तीव्र ढालों में तीव्रता से बहती हुई नदियां सामान्यतः नदी तल पर अपरदन करती हैं। तीव्र नदी ढालों में भी पार्श्व अपरदन अधिक नहीं होता है, लेकिन मंद ढालों पर बहती हुई नदियां अधिक पार्श्व अपरदन करती हैं। क्षैतिज अपरदन, ठीक है, क्षैतिज अपरदन अधिक होने के कारण मंद ढालों पर बहती हुई नदियां टेढ़ी मेढ़ी बहती हुई नदी विसर्प बनाती हैं। नदी विसर्पों को बाढ़ मैदानों और डेल्टा मैदानों पर पाया जाना एक सामान्य बात है, क्योंकि यहाँ नदी का ढाल जो होता है बहुत मंद होता है। ओके, अगला है आपका नदी वेदिकाएं। नदी वेदिकाएं क्या हैं? नदी वेदिकाएं रिवर टेरेक्स, ठीक है ना। प्रारंभिक बाढ़ मैदानों या पुरानी नदियां घाटियों के तलों के चिन्ह हैं। ये जलोढ़ रहित मूसलाधार चट्टानों के धरातल या नदियों के तल होते हैं, जो निक्षेपित जलोढ़ वेदिकाओं के रूप में पाए जाते हैं। ये मुख्य रूप से नदी निक्षेपित बाढ़ मैदानों के लंबवत अपरदन से, यानी लंबे समय तक जब अपरदन होता है नदियों का, उस टाइम पे क्या होता है, इसका निर्माण होता है। विभिन्न ऊंचाइयों पर कई वेदिकाएं हो सकती हैं जो आरंभिक नदी जल स्तर को दर्शाती हैं। अगला है आपका पॉइंट, ये वेदिकाएं नदी के दोनों ओर समान ऊंचाई वाले हो सकते हैं और उनके रूप स्वरूप को युग्म वेदिकाएं कहते हैं। इस प्रकार के वेदिकाओं को जलोढ़ वेदिका या स्ट्रॉन वेदिका में विभाजित करती है तथा उनके स्वरूप युग्मित और अयुग्मित दोनों रूप में पाए जाते हैं। अगला है आपका नदी द्वारा निक्षेपित स्थल रूप, ठीक है, नदी द्वारा निक्षेपित स्थल रूप। जलोढ़ पंख, जब नदी उच्च स्थानों से बहती हुई गिरिपद और मंद ढाल के मैदानों में प्रवेश करती है तो जलोढ़ पंख एलुवियल फैंस का निर्माण होता है, यानी जो मिट्टी होती है आपकी, ठीक है ना। साधारणतः पर्वतीय क्षेत्रों में बहने वाली जो नदियां होती हैं भारी स्थूल आकार के नौवहन भार को वहन करती हैं और मंद ढालों पर नदियां या भार वहन करने में असमर्थ होती हैं तो शंकु के आकार में निक्षेपित हो जाता है, जिसे आप जलोढ़ पंख कहते हैं। ये क्या होती है? शंकु के आकार में निक्षेपित हो जाता है, ठीक है। बात करें अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट है नदियां जब जलोढ़ पंखों से बहती हैं तो ये वे प्राय अपने वास्तविक प्रवाह मार्ग में बहुत दूर तक नहीं बहती, बल्कि अपना मार्ग बदल लेती हैं और कई शाखाओं में बढ़ जाती है, जिन्हें जल वितरिकाएँ कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरी कहते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या करती हैं? शाखाओं में बट जाती हैं, ठीक है ना। अगला है आर्द्र प्रदेशों में जलपंख प्राय, ठीक है, आर्द्र प्रदेशों में जल पंख प्राय निम्न शंकु की आकृति तथा विसर्प से शीर्ष से पाद तक मंद ढाल वाले होते हैं। शुष्क व अर्ध शुष्क जलवायु जो प्रदेश होते हैं ये तीव्र ढाल वाले उच्च शंकु बनाते हैं। अमरनाथ, ये ध्यान में रखिएगा, अमरनाथ जम्मू कश्मीर के मार्ग में पहाड़ी सरिता द्वारा निक्षेपित जलोढ़ का निर्माण किया गया है। अगला है आपका डेल्टा। डेल्टा क्या होता है? डेल्टा की बात करें तो जो डेल्टा है आपका, नदियाँ जब अपने मुहाने के निकट पहुंचती हैं तो उसमें भारी अवसाद के कारण मुहानों से पहले ही विभिन्न सरिताओं में बढ़ जाती है, जिससे एक त्रिभुजाकार आकृति का निर्माण होता है, उसे आप डेल्टा कहते हैं। अब जानते हैं गंगा ब्रह्मपुत्रा विश्व की सबसे बड़ी डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो इधर से आता है आपका ब्रह्मपुत्र, इधर से आती है आपकी गंगा नदी, ये दोनों मिलते हैं आपके, ये गिरते कहाँ पर है? अरब की जो आपका बंगाल का खाड़ी है, और यहीं पे ये क्या करती हैं? डेल्टा का निर्माण करती हैं, ठीक है ना। तो ये मुहाना है नदी का, तो यही आपका क्या है, ये क्या करती हैं अपने से ये क्या करती हैं, ये अवसाद बहा कर लाती हैं, ठीक है ना। तो ये यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है, यही होता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिए जगह और इसे एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना, PDF से। ओके, अब बात करते हैं हम प्राकृतिक तटबंध और विसर्पी रोधिका, ठीक है ना। रोधिका ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। प्राकृतिक तटबंध नेचुरल लेवीज बड़ी नदियों के किनारे पर पाए जाते हैं। क्या जो प्राकृतिक तटबंध है ये बड़ी नदियों के किनारे पाए जाते हैं। ये तटबंध नदियों के पार्श्वों में स्थूल पदार्थों के रैखिक निम्न एवं समांतर कटक के रूप में पाए जाते हैं, जो कई स्थानों पर कटे हुए होते हैं। नदी रोधिकाएं या विसर्पी रोधिकाएं पॉइंट बास, ठीक है ना, बड़ी नदी विसर्पों के अवतल ढालों पर पाई जाती हैं और रोधिकाएं प्रवाहित जल द्वारा लाए गए तलछटों के नदी किनारों पर निक्षेपण के कारण बनती हैं। इनकी चौड़ाई व परिच्छेदिका लगभग एक समान होती है और इनके अवसाद मिश्रित आकार के होते हैं। ओके, जैसे जैसे इनका आकार बढ़ता है वैसे वैसे नदी वितरिकाओं की लंबाई बढ़ती जाती है और डेल्टा सागर के अंदर तक बढ़ता रहता है। अगला है आपका बाढ़ मैदान, प्राकृतिक तटबंध, विसर्पी रोधिका। जिस प्रकार अपरदन से धारियाँ बनती हैं, जिस प्रकार अपरदन से धारियाँ बनती हैं, उसी प्रकार निक्षेपण से बाढ़ के मैदान यानी फ्लूड प्लान्स विकसित होते हैं। जब नदियाँ तीव्र ढाल से मंद ढाल में प्रवेश करती हैं तो बड़े आकार के पदार्थ पहले ही निक्षेपित हो जाते हैं। इसी प्रकार बारीक पदार्थ जैसे रेत, ठीक है ना, रेत हो गया, चीका, मिट्टी और गाद आदि अपेक्षाकृत मंद ढालों पर बहने वाली कम वेग वाली जलधाराओं में मिलते हैं और जब बाढ़ आने पर पानी तटों पर फैलता है तो ये क्या करती हैं, ये उस तल पर जमा हो जाती हैं। नदी निक्षेप से बने ऐसे तल सक्रिय बाढ़ के मैदान कहलाते हैं, ठीक है ना। तलों से, एक मिनट, तलों से ऊंचाई पर बने तटों को असक्रिय बाढ़ के मैदान कहते हैं। ये तटों से ऊपर ऊंचाई पर होते हैं। ये मुख्यतः दो प्रकारों के निक्षेपों से बनते हैं, बाढ़ निक्षेप एवं सरिता निक्षेप, ठीक है। अगला है आपका नदी विसर्प क्या है। बाढ़ व डेल्टाई मैदानों पर लूप जैसे चैनल प्रारूप विकसित होते हैं जिन्हें नदी विसर्प मेंडर्स कहा जाता है। यह एक प्रकार का स्थल रूप न होकर एक प्रकार का चैनल प्रारूप होता है, ठीक है ना। तो ये बाढ़ व डेल्टाई मैदानों पर लूप जैसे चैनल होते हैं, उन्हें ही आप क्या कहते हैं, नदी विसर्प कहते हैं। एक विसर्प की लंबाई नदी की चौड़ाई से 15 से 18 गुनी अधिक होती है। यह आंशिक रूप से निक्षेप तथा आंशिक रूप से क्षैतिज अपरदन तथा लंबवत अपरदन के परिणाम के बाद होता है। नदी विसर्पों का निर्माण कई कारणों से होता है। इसमें कुछ इस तरह है। मंद ढाल पर बहते जल के तटों पर क्षैतिज व पार्श्विक या पार्श्विक कटाव करने की प्रकृति का होना, तटों पर जलोढ़ का अनियमित असंगठित जमाव जिससे जल के दबाव से नदी पार्श्वों का बढ़ना। अगला है प्रवाहित जल का कोरियोलिस, ठीक है, कोरियोलिस प्रभाव से विक्षेपण या ठीक उसी प्रकार जैसे कोरियोलिस बल से वायु प्रवाह विक्षेपित होता है। ओके, तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। ये आपका नदी विसर्प देखेंगे। अवतल किनारे कटाव किनारों के रूप में भी जाने जाते हैं, जो अधिक अपरदन से तीव्र कगार स्टीप क्लिफ के रूप में परिवर्तित होते हैं। और बात करें यहाँ पे ऑक्सबॉक लेक जो होता है, यानी जो आपका गोखुर झील होता है, उत्तर किनारों, ठीक है, उत्तर किनारों का जो ढाल होता है, उत्तर किनारों का ढाल मंद होता है और विसर्पों के गहरे तलों के आकार में विकसित हो जाने पर अपरदनों के कारण जो आंतरिक भाग होता है वो कट जाते हैं, जिससे गोखुर झील का निर्माण होता है। और ये क्या है, ये गोखुर झील ऐसे ही, ये क्या है, ये गोखुर झील है, ये क्या है, ये गोखुर झील है, ठीक है ना। ये जो गोलाई वाला आ जाता है ना कि नदियाँ बहती हुई जा रही हैं, तो अगर ये बंद हो जाता है इधर से तो ये गोखुर झील माना जाएगा, ये बंद हो गया तो ये गोखुर झील। अब यहाँ पे देखिए ये क्या है, ये क्या है, ये गोखुर झील, ये ऐसे निर्माण कर देती हैं, ठीक है ना। तो नदियाँ ऐसे बहती हुई जा रही हैं, बहती हुई, उसके बाद ये क्या है, ये ऐसे मुड़ जाती हैं, फिर ऐसे मुड़ जाती हैं, फिर ऐसे, तो ये गोखुर झील का निर्माण करती हैं, ठीक है ना। अब ये इसको कहेंगे क्या, ये क्या है आपका, इसे आप अंतर्नत बिंदु कहेंगे, और ये स्कंद ढाल तट होता है। ये क्या है आपका विसर्पी रोधिका है, और ये क्या है आपका छाड़न झील कहलाता है। स्कंद, ये यहाँ पे फिर से स्कंद ढाल तट हो गया, ठीक है ना। और ये ऊपरी जो भाग होती है इसकी, ये क्या है, ये छाड़ंद तट होता है, ठीक है ना, छाड़ंद झील कहलाता है। दायां किनारा होता है ये, और ये क्या है, बायां किनारा, अवतल तट होता है। ओके, तो ये ध्यान में रखेंगे। गुम्फित नदी क्या है, गुम्फित नदी की बात करें तो ब्रांडेड चैनल्स द्वारा प्रवाहित नौवाहन भार का निक्षेप उसके माध्यम में मध्य में लंबी रोधिका के रूप में हो जाता है। नदी की धारा दो शाखाओं में विभाजित हो जाती है। गुम्फित नदी प्रारूप के लिए तटों पर अपरदन तथा निक्षेप का होना आवश्यक होता है। नदी में जल की मात्रा के कम होने तथा जलोढ़ के अधिक होने से नदी अनेक जल वितरिकाओं, वाटर चैनल यानी सॉरी वाटर जो चैनल होता है, वाटर चैनल में बट जाती हैं, ठीक है। बात करें अगला, तो अगला पॉइंट है हमारा अब यहाँ पे देखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है कि गुम्फित नदी क्या है। जल प्रवाह की ये वितरिकाएँ आपस में मिलकर पतली उपधाराओं का निर्माण करती हैं, उन्हें ही आप गुम्फित नदी कहते हैं, ठीक है ना। ये क्या है, जल वितरिकाएँ जो होते हैं ये आपस में मिलकर पतली उपधाराओं का निर्माण करती हैं, उसे ही गुम्फित नदी कहते हैं। अब बात करते हैं भूमिगत जल की, ठीक है ना। बात करें तो भूमिगत जल की, पृथ्वी की ऊपरी सतह से नीचे भूपृष्ठीय चट्टानों के छिद्रों तथा दरारों में स्थित जल को भूमिगत जल कहते हैं। तो पृथ्वी के ऊपरी जो सतह होता है, सतह से जो निचली जो सतह होती है, यानी भूपृष्ठीय चट्टानों के छिद्रों और दरारों में जो पानी भर होता है, जल पाया जाता है, उसे भूमिगत या ग्राउंड वाटर लेवल कहते हैं, ठीक है ना। यह जल कुएं, ग्लेशियर, जल स्रोत आदि में पाया जाता है, तो ध्यान में रखेंगे। जब चट्टानें पारगम्य, कम सघन, अत्यधिक जोड़ों, संधियों व दरारों वाली होती हैं तो धरातलीय जल का अंतः स्रवण आसानी से होता है। लंबवत गहराई पर जाने के बाद यह जल धरातल के नीचे चट्टानों की संधियों, छिद्रों व संस्तरण तल से होकर क्षैतिज अवस्था में बहना प्रारंभ करता है। जल का यह क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर प्रवाह ही चट्टानों के अपरदन का कारण बनता है। ओके, भूमिगत जल का जो कार्य होता है मुख्य रूप से चूना पत्थर या डोलामाइट चट्टानों में होता है, ठीक है ना। तो इनका जो कार्य होता है चूना पत्थर व डोलामाइट चट्टानों में होता है। भूमिगत जल का जल में कैल्शियम कार्बोनेट की प्रधानता होती है। इनमें धरातलीय या भौम जल रासायनिक प्रक्रियाओं द्वारा विकसित स्थल रूपों को कास्ट, ठीक है, कास्ट कहा जाता है। किसी भी चूना पत्थर या डोलामाइट चट्टानों के क्षेत्र में भौम जल, जो भौम जल होता है, भौम जल द्वारा घुलन प्रक्रिया, सॉल्यूशन प्रोसेस और उसकी निक्षेपण प्रक्रिया, प्रिसिपिटेशन प्रोसेस से बने ऐसे स्थल रूपों को कास्ट स्थलाकृति कहते हैं। तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि जो कास्ट है, कास्ट स्थलाकृति क्या है, तो ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। अगला है आपका, यह नाम एड्रियाटिक सागर के स्थान साथ बाल्कन कास्ट क्षेत्र में उपस्थित लाइमस्टोन चट्टानों पर विकसित स्थलाकृतियों पर आधारित है। अपरदनात्मक या तथा निक्षेपणात्मक दोनों प्रकार के स्थल के रूप में कास्ट स्थलाकृतियों की विशेषताएं पाई जाती हैं। अगला है आपका पॉइंट, कास्ट स्थलाकृतियों के विकास के लिए आवश्यक दशाएं क्या होनी चाहिए। इसके लिए विस्तृत किंतु शुद्ध लाइमस्टोन शैल होनी चाहिए, ठीक है ना, लाइमस्टोन शैल होनी चाहिए। घुलनशील चट्टानों में संधियों का विकास अच्छी तरह से होना चाहिए और कास्ट क्षेत्र में विस्तृत तथा गहरी घाटियां होनी चाहिए तथा उनके समीप ऐसे उच्च स्थलखंड हों जिनमें ऊपरी सतह के नीचे अधिक विस्तृत रूप में चूना पत्थर शैल की स्थिति हो।
ठीक है। कार्स्ट स्थलाकृतियाँ जो होती हैं, कार्स्ट स्थलाकृति का निर्माण जल की रासायनिक क्रिया के द्वारा होता है, अतः क्षेत्र में भूमिगत जल पूर्ति के लिए पर्याप्त होना चाहिए। कार्स्ट क्षेत्र का वितरण सर्बिया, क्रोएशिया के वास्तविक कार्स्ट प्रदेश के अतिरिक्त विश्व के दक्षिण फ्रांस का कॉसिस क्षेत्र, ग्रीस, स्पेनिश अंडालूसिया, उत्तरी पोर्टोरिको, टेनेसी तथा मध्यवर्ती फ्लोरिडा आदि क्षेत्र में क्या है, कार्स्ट पाया जाता है। तो ये सब क्षेत्र आपके क्या हैं, कार्स्ट क्षेत्र हैं, ठीक है ना। तो ये ध्यान में यहाँ से रख लीजिएगा। इसके अलावा इसके गौण क्षेत्र क्रमशः संयुक्त राज्य अमेरिका में न्यू मैक्सिको का कार्स्ट क्षेत्र, इंग्लैंड का चौक क्षेत्र और फ्रांस का चौक क्षेत्र, जूरा पर्वत के भाग, ये ध्यान में रखेंगे कि ये इनका क्षेत्र है कार्स्ट का, ठीक है। अब बात करते हैं भूमिगत जल द्वारा अपर्दित स्थल रूप, जिसमें आपका आता है कुंड, घोल रंध्र, लैपिज और चूना पत्थर के चबूतरे जो होते हैं, ठीक है ना। चूना पत्थर चट्टानों के तल पर घुलन क्रिया द्वारा छोटे व मध्यम आकार के, ठीक है, छोटे घोल गर्तों का निर्माण होता है, जिनके विलय पर उन्हें विलयन रंध्र कहते हैं, क्या है, सोलो नोट्स कहते हैं। तो ये आप ध्यान में रखेंगे कि जो चूना पत्थर है, चूना पत्थर चट्टानों के तल पर घुलन क्रिया द्वारा छोटे व मध्यम आकार के छोटे घोल गर्तों का निर्माण होता है, ठीक है। इन्हीं विलय पर इन्हें क्या कहते हैं, विलयन रंध्र कहते हैं। घोल रंध्र एक प्रकार के छिद्र होते हैं, क्या होते हैं, छिद्र होते हैं, जो ऊपर से वृत्ताकार होते हैं, यानी गोला होते हैं, नीचे से कीप जैसे होते हैं, तो यानी ऐसे, ठीक है, ऐसे, ठीक है। बात करें यहाँ पे इनका जो क्षेत्रीय विस्तार है कुछ वर्ग मीटर होता है तथा गहराई आधा मीटर से यानी 30 मीटर या इससे अधिक होती है, ठीक है। इनमें से कुछ का निर्माण अकेले घुलन क्रिया द्वारा ही होता है और कुछ अन्य पहले घुलन प्रक्रिया द्वारा ही बनते हैं। यदि इन घोल रंध्रों के नीचे बनी कंदराओं की छत ध्वस्त हो जाते हैं जाए तो ये बड़े छिद्र ध्वस्त या निपात रंध्र कोलैप्स सिंक्स के नाम से जाने जाते हैं। अधिकतर घोल रंध्र ऊपर से अपर्दित पदार्थों के जमने से ढक जाते हैं और उथले जल कुंड जैसे प्रतीत होते हैं। ओके, यहाँ पे देखिए हमारा भी ये जो हमारा ना इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि ये आपका TRE 3 में आया था, जो पेपर आपका लीक हो गया और हमें ये कंप्लीट करना है, ठीक है ना। तो बात करें यहाँ पे अब आपका तो ये आपका, बाकी आप यहाँ पे देख लीजिएगा ये वाला क्या होता है। अच्छा, यहाँ पे देखेंगे आप तो निपात रंध्र हो गया। ध्वस्त गोल रंध्रों को डोलाइन भी कहा जाता है। ध्वस्त रंध्रों की अपेक्षा घोल रंध्र अधिक संख्या में पाए जाते हैं। इस प्रकार के घोल रंध्र में निर्मित छोटे छोटे जो छिद्र होते हैं, छिद्रों को ही डोलाइन कहते हैं, ठीक है ना। घोल रंध्र के जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं उन्हीं को आप क्या कहते हैं, डोलाइन कहते हैं। जब घोल रंध्र और डोलाइन कंदराओं की छत के गिरने से या पदार्थों के संकलन द्वारा आपस में मिल जाते हैं तो लंबी तंग तथा विस्तृत खाइयाँ बनती हैं, जिसे घाटी रंध्र या युवाला उसे कहते हैं। घाटी रंध्र या युवाला का निर्माण होता है। अर्थात जब डोलाइन मिलकर एक बृहदाकार गर्त का निर्माण करते हैं तो इस गर्त को, विस्तृत गर्त को युवाला या फिर सुकुंड या फिर आप घाटी रंध्र कहते हैं। ओके, अब यहाँ पे बात करें तो जब कई युवाला मिलते हैं, जब कई युवाला मिल जाते हैं तो अत्यंत विशाल खाइयाँ बन जाती हैं। इन विस्तृत खाइयों को राजकुंड या पोल्जे कहते हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पोल्जे क्या है, इसकी जो तली या फर्श होता है समतल तथा दीवारें खड़ी होती हैं। जब चूना युक्त चट्टानों का अधिकतर भाग युवाल के गर्तों एवं खाइयों के अधीन हो जाती हैं और पूरे क्षेत्र में अत्यधिक अनियमित पतले व नुकीले कटक आदि रह जाते हैं, उन्हें आप क्या कहते हैं, लैपिस कहते हैं। इन कटकों या लैपिस का निर्माण चट्टानों की संधियों में भिन्न घुलन प्रक्रिया के द्वारा होता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान में रखेंगे। अगला है आपका, जब लैपिस का क्षेत्र बड़ा हो जाता है तो यह एक समतल चूना युक्त चबूतरे में परिवर्तित हो जाते हैं, जिसे आप चूना पत्थर चबूतरा कहते हैं। अगला है आपका कंदराएं। कंदराएं क्या होती हैं? ऐसे प्रदेश जहां चट्टानों का एकांतर संस्तर होता है, जैसे शैल, बालू पत्थर व क्वार्ट्जाइट, और इनके मध्य में यदि चूना पत्थर या डोलोमाइट चट्टानें होती हैं तो सघन चूना पत्थर चट्टानों का संस्तर होता है, तब वहाँ कंदराओं यानी कैप्स का निर्माण होता है। ओके, जब पानी दरारों व संधियों से रिस कर शैल संस्तरण के साथ क्षैतिज अवस्था में बहता हुआ है तथा इसी तल संस्तर के सहारे चूना जो चट्टानें होती हैं घुलती हैं और लंबे एवं तंग विस्तृत स्थान बनते हैं, जिन्हें कंदराएं कहते हैं। प्रायः कंदराओं का एक खुला मुख होता है जिससे कंदरा सरिताएं बाहर निकलती हैं। अतः ऐसी कंदराएं जिनके दोनों सिरे खुले होते हैं उन्हें सुरंग या टनल कहा जाता है। ओके, अब आपका आता है भूमिगत जल द्वारा निक्षेपित स्थल रूप, ये फिर उसके अंदर अगला पॉइंट, चूना पत्थर क्षेत्र में अधिकतर निक्षेपित स्थल रूप डिपोजिशनल लैंडफॉर्म कंदराओं के अंदर ही निर्मित होती हैं। चूना पत्थर चट्टानों में मुख्य रसायन कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता है, जो कार्बन युक्त जल वर्षा जल में घुला हुआ कार्बन में शीघ्रता से घुल जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक चीज़ देखेंगे कि आपका स्टेलेक्टाइट और स्टेलेमाइट ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, because यहाँ से आपका प्रश्न बना था आपके BPSC TRE 3 में। अगर आप इसके प्रश्न को देखना चाहते हैं कि कहाँ पर आया, तो 1 to 5 का जो पेपर है, 1 to 5 का, ठीक है, 1 to 5 का पेपर जाकर देखेंगे, TRE 3 जो पेपर लीक हो गया था तो उसमें ये प्रश्न आपका आया हुआ है, ठीक है। तो ये देख लीजिए, स्टेलेक्टाइट और स्टेलेमाइट क्या होता है, एक स्तंभ है ये। कंदराओं में निर्मित स्टेलेक्टाइट विभिन्न मोटाइयों के लटकते हुए हिम स्तंभ, हिम यानी जो जल होता है, जो बर्फ होता है, बर्फ के समान होते हैं, जो कंदराओं की छत के पास मोटे होते हैं और अंत के छोर पर ये पतले होते हैं। यानी छत, ये मान लीजिए ये छत है, ठीक है, ये पूरा आपका छत है, ये लटक रही हैं, ये स्टेलेमाइट लटक रही हैं, तो ये क्या है, ऐसे होती हैं, मैं दिखाती हूँ। ये ऐसे इधर से ऐसे मोटी होती हैं। कोई भी आप जानते हैं पानी का बूंद लटका होता है तो नीचे से पतला होता है, ऊपर ये छत से जब लटका होता है तो मोटा ही होता है, ठीक है। तो वही कहना चाहता है। इस प्रकार के स्टेलेक्टाइट ऊपर से नीचे की ओर लटकती हुई आकृति होती है, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। स्टेलेगमाइट क्या होती है? स्टेलेगमाइट कंदराओं में फर्श से ऊपर की ओर होती है। जो स्टेलेक्टाइट क्या होता है तो वो छत से लटकती हुई होती हैं, ये अंतर ध्यान में रखिएगा। स्टेलेक्टाइट छत से लटकती हुई होती है, लेकिन स्टेलेमाइट जो होता है ये कंदराओं में फर्श से ऊपर की ओर उठी होती हैं। आकृति होती है जिनका निर्माण कंदराओं की छत से धरातल पर टपकने वाले चूने के मिश्रित जल से होता है। यह एक स्तंभ एक चपटी तस्तरी नुमा आकार में या समतल अथवा क्रेटर नुमा गड्ढे के आकार में विकसित होता है। तो ये आपका मान लीजिए फर्श है, ठीक है, ये फर्श है और ये ऐसे होता है, पानी से निकलता है और यहाँ पे पतला हो जाता है, ठीक है ना। और जो स्टेलेगमाइट है वो ये आपका छत है स्टेलेगमाइट, और वो ऐसे लटकता है, ठीक है ना, कैसे ऐसे लटकता है, ठीक है ना। अभी मैं दिखाती हूँ आपको।
यहाँ पे देखिए, ठीक है, ये क्या है आपका, ये विलय रंध्र है और ये घोल रंध्र है, ध्यान में रखिएगा, ये निपाती रंध्र है। अब स्टेलेक्टाइट क्या होता है, देखिए ये छत से लटकती हुई दिखाई दे रही है आपको, ये छत से लटकती हुई क्या है, स्टेलेक्टाइट है। अब स्तंभ क्या है, ये स्तंभ है जो छत से लेकर जमीन तक पूरा जो लटका होता है, यानी जमीन को टच कर रहा हो, तो वो क्या है आपका एक स्तंभ है। आप जानते हैं छत हमारा जो, यानी जो हमारा घर बनता है तो घर के बीच में भी आप देखते हैं तो स्तंभ बने होते हैं ना, साइड साइड में स्तंभ देखते होंगे, ठीक है ना। तो वो क्या है, एक स्तंभ, हम स्तंभ ही इसको कहते हैं ना, तो ये आपका स्तंभ है और ये आपका क्या है, पूरा का पूरा गुफा है। तो गुफाओं के अंदर ये स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट पाए जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये चीज़ आप देखेंगे तो ये क्या है, स्टेलेगमाइट होता है। ओके, ये ध्यान में रखिएगा। गुफा मुख, ये क्या है, गुफा का मुख है। अब यहाँ पे देखेंगे तो मैंने स्तंभ के बारे में बात करूँ, जब विभिन्न मोटाई के स्टेलेगमाइट और स्टेलेक्टाइट से के मिलने से एक स्तंभ का निर्माण होता है, ठीक है ना। तो जब सारे स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट मिलते हैं तो स्तंभ का निर्माण होता है, पिलर्स का निर्माण होता है। बात करें यहाँ पे तो एक देखेंगे यहाँ पे घोल रंध्र, ये क्या है, घोल रंध्र है, और ये क्या है आपका घाटी सिंक you वाला है। ओके, तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। और यहाँ तक हमने क्या किया, कंप्लीट कर लिया। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट फैक्ट्स आज हमने देखे, जिसमें अपने स्टेलेगमाइट से लेकर बाकी जितने भी हमने डोलोमाइट हो गया, सब चीज़ें हमने कंप्लीट की, जहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं पेपर में, ठीक है ना। कैसी लगी क्लास कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर आप BPSC tre 3 की तैयारी कर रहे हैं जो री एग्जाम होने वाला है और 4 की, तो आप इस चैनल से जुड़ जाइए। और इस चैनल से जुड़ के आप जितनी भी क्लासेस करवाई जा रही हैं उन क्लासेस को कम्प्लीटली पूरा देखिए, ठीक है ना। ये NCERT class बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसे भी देखिए। और आपका जो आपको मैं दे रही हूँ क्लास, CTET का भी क्लास दे रही हूँ और दूसरा आपका करंट अफेयर की क्लास दे रही हूँ, तो वो भी आपको देखना है, ठीक है ना। चलिए, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने साथियों को शेयर करके उन्हें भी जोड़ लीजिएगा। और इसके जो PDF है ना, ये PDF मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके फॉलो करके PDF को देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी आप जब मन करे तब आप रिवीजन कर सकते हैं। बाकी जितनी भी क्लासेस हो रही हैं हमारी CTET की है, CTET में आपका SST का मैं करवा रही हूँ प्रैक्टिस सेट, जिसमें आपका जितने प्रश्न आपके पेपर में बन चुके हैं उनके सारे कंप्लीट आपका प्रश्न है। और वो प्लेलिस्ट और आपका NCERT की ये पूरी पूरी प्लेलिस्ट और करंट अफेयर की इन सभी की प्लेलिस्ट मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख लीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं अपने अगले क्लास में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।